लेकिन बिहार में एक ऐसा मुख्यमंत्री है जो उद्योगपति से मिलने में भी शर्म महसूस करता है और उनके साथ जो है वो माशाअल्लाह है। मैं तो एक बार भी कभी वो चार घंटे भी अपने किसी भी मंत्रालय में बैठे हो तो बताएं।
कौन?
तेजस्वी यादव। एक दिन आप बता दीजिए, मैं चैलेंज करता हूं, डेढ़ साल में एक दिन कोई बता दे कि वो मंत्रालय में पूरे दिन बैठे हों, मैं कभी उन पर कोई प्रश्न नहीं उठाऊंगा। इन्वेस्टर समिट, इन्वेस्टर समिट का मतलब होता है कि बाहर के उद्योगपतियों को ला करके करना। वही बिहार में केवल एक जिसको कहते हैं कि आई वॉश, केवल एक धोखा देना कि हम बना रहे हैं। अरे आप चार भी उद्योगपति अच्छे तो लाइए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। बिहार में उद्योग को बढ़ाने के लिए बिहार सरकार इन्वेस्टर समिट कर रही है, लेकिन इसके ऊपर BJP सवाल उठा रही है। क्यों सवाल उठा रही है? मेरे साथ बात करने के लिए BJP सांसद Sanjay Jaiswal, इनसे बात करेंगे। नीतीश कुमार बिहार सरकार उद्योग को बढ़ाने के लिए बिहार में बड़े बड़े उद्योगपतियों को बुला रहे हैं, आप लोग नाराज क्यों हैं?
हम लोगों ने जितना मेहनत किया है और हमारे मेहनत का नतीजा है कि ये सत्रह इथेनॉल फैक्ट्रीज लगी हैं।
जी।
हमारे मेहनत का नतीजा है कि ये आज जो वरुण बेवरेजेस है उसका खुला है। दिक्कत यह है, मैं अभी कॉप ट्वेंटी एट में गया हुआ था दुबई।
जी।
बिहार सरकार के भी रिप्रेजेंटेटिव गए थे, उत्तराखंड के भी गए थे। बिहार सरकार एक शब्द किसी को नहीं बोली कि वो क्या लाभ देने जा रही है उद्योगपतियों को। उत्तराखंड के खुद मुख्यमंत्री गए थे दुबई, अपने साथ पूरे सेक्रेटरी को लेके गए थे। सभी उद्योगपतियों की बात सुनी, आपको क्या सुविधा चाहिए उस हिसाब से उनका जवाब दिया गया। जब उत्तराखंड में इन्वेस्टर समिट देहरादून में होता है, हर उद्योगपति के साथ एक अटेंडेंट दिया गया था, जो उनकी क्या डिमांड है उसके हिसाब से चिंता करें। जितने उनके इंडस्ट्रियल एरिया थे सारे उद्योगपतियों को दिखाए गए। जितने जगह पे उनके बियाडा के थे, पर्यटन के दृष्टिकोण से होटल्स की जगह थी, सभी उद्योगपतियों को दिखाया गया कि आप इसमें से जो लेना चाहें ले सकते हैं।
जी।
पुष्कर धामी जी ने व्यक्तिगत तौर पर अनेकों उद्योगपतियों से सीधे बात किया। बिहार का दुर्भाग्य है कि इन्वेस्टर समिट शुरू होता है तो माननीय मुख्यमंत्री सीतामढ़ी में कार्यक्रम कर रहे होते हैं। आज भी वो गए, भाषण दिए, चल दिए। जब तक उद्योगपति को एश्योरेंस नहीं दीजिएगा कैसे आएगा। मैं खुद सत्रह सौ एकड़ ज़मीन जब हम लोग सत्ता में साथ थे तो हमने मेगा टेक्सटाइल पार्क ले दिया, उसमें दो सौ एकड़ केंद्र सरकार का कंट्रीब्यूशन होता और लगभग दो हज़ार करोड़ की परियोजनाएं आती।
जब सरकार हटी, मैं कहता रह गया पीयूष जी से कि आप दीजिए। पीयूष जी का एक ही सवाल होता था कि संजय, आपके कहने से हम मेगा टेक्सटाइल पार्क लगाएंगे कि मुख्यमंत्री जी के चाहने से लगाएंगे। आज तक आपके मुख्यमंत्री ने कभी नहीं बोला कि हमारे यहाँ मेगा टेक्सटाइल पार्क लगाइए। जो उद्योगपति बिहार जाएगा वह आपके भरोसे नहीं जाएगा, मुख्यमंत्री के भरोसे जाएगा।
जी।
आज भी जो वो दिखा रहे हैं, अगर आप करिए, पटेल एग्रो कौन है, उनके अपने लोग हैं जो कि वहाँ पर एथेनॉल प्लांट लगाए हैं, राइस मिल लगाए हैं, वो 1600 करोड़ की बात कर रहे हैं। देव बेवरेजेस कौन है, जो जिसका साढ़े पाँच सौ करोड़ की फैक्ट्री हम लोगों ने लगाया, वो 800 करोड़। अर्थात जो फैक्ट्री लगाए हैं उनसे ज़बरदस्ती किया जा रहा है कि आप वादा करो जिससे कि हम कागज़ पे दिखा सकें। आप कहते हैं इन्वेस्टर समिट, इन्वेस्टर समिट का मतलब होता है कि बाहर के उद्योगपतियों को ला करके करना। अपने ही यहाँ जो काम कर रहा है उद्योगपति, उससे उसकी तो बेचारे की मजबूरी है, अगर वह वादा नहीं करेगा, कुछ बोलेगा नहीं, दिखाएगा नहीं, तो आप उसको उद्योग लगाने में दिक्कत कीजिएगा। उन्हीं से कर रहे हैं।
नहीं, उद्योग मंत्री हो या फिर तेजस्वी यादव हैं, सारे लोग कह रहे हैं कि उद्योगपतियों का स्वागत है, आइए आपको सारी व्यवस्थाएं बिहार में देंगे।
बिल्कुल, पिछली बार तो उन्होंने ज़बरदस्त ढंग से स्वागत किया था। अगर आपको याद हो तो जब बिहटा में इन्वेस्टर समिट चल रही थी तो 1000 फायरिंग उसी समय वहाँ से 30 किलोमीटर दूर हो रही थी। और एक साल में आज कानून व्यवस्था की जो स्थिति है, हमें खुद दुख लगता है। हम चाहते थे कि आए, मेरे यहाँ प्लग एंड प्ले लगा 3 लाख स्क्वायर फीट का शाहनवाज जी ने मुझे दिया और एक पूरे उद्योगपति आने को तैयार थे। लेकिन उद्योगपति तब आएंगे जब मुख्यमंत्री जी का एश्योरेंस होगा। मुख्यमंत्री को कोई मतलब नहीं है, किसी को कोई मतलब नहीं है। हर चीज़ के लिए इतनी दिक्कतें पैदा की जा रही हैं। जो हम लोगों ने सिंगल विंडो किया था वो ख़त्म कर दिया गया एक तरह से। जो परियोजनाओं में हम लोगों ने एनओसी दे दिया था उद्योग मंत्री के रूप में, उन परियोजनाओं को बाद में रोड़ा पे लटका दिया गया।
जी। नीतीश कुमार की दिलचस्पी नहीं है,
नीतीश कुमार जी एक अच्छे, जिसको बोलते हैं किरानी का जो कार्य होता है कि कागज़ पर सब काम कर देना, वही है। न उनकी राजनीतिक सोच है, न बिहार बढ़ाने की सोच है, और जो उनके साथ वही बने हुए हैं और उनके साथ जो है वो माशाअल्लाह है।
लेकिन मुख्यमंत्री तो बने हुए हैं।
मैं तो एक बार भी कभी वो 4 घंटे भी अपने किसी भी मंत्रालय में बैठे हो तो बताएं।
कौन मंत्रालय में नहीं बैठते हैं?
तेजस्वी यादव, तो आप एक दिन, आप सब पत्रकार महोदय हैं, एक दिन आप बता दीजिए, मैं चैलेंज करता हूं, 1.5 साल में एक दिन कोई बता दे कि वो मंत्रालय में पूरे दिन बैठे हों, मैं कभी उन पर कोई प्रश्न नहीं उठाऊंगा। 40% बिहार का बजट लेकर के संजय यादव क्या करते हैं ये बिहार का एक एक नागरिक जानता है। तेजस्वी जी कब आते हैं किसी को नहीं पता होता है। तो इस तरह से एक हम लोगों ने सपना देखा था और बहुत मेहनत किया था। हम लोगों ने पहली बार टेक्सटाइल एंड गुड्स पॉलिसी बनाई थी, लेदर पॉलिसी बनाई थी, एथेनॉल पॉलिसी बनाई थी और देश का पहला राज्य बिहार था जिसने एथेनॉल पॉलिसी बनाई और हम लोगों ने 17 फैक्ट्री लगाने में सफल हुए। आज जब मैं देखता हूँ कि एक तरफ उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड में लगातार उद्योगपति आके फैक्ट्रियां लगा रहे हैं और रोजगार के मौके वहाँ के लोगों को दे रहे हैं। वहीं बिहार में केवल एक जिसको कहते हैं कि आई वॉश, केवल एक धोखा देना कि हम बना रहे हैं। अरे आप चार भी उद्योगपति अच्छे तो लाइए, जो उद्योग हमने जो इथेनॉल प्लांट लगाया उससे आप वादा करा रहे हो, जिससे हमने पेप्सी का प्लांट लगाया उससे वादा करा हो, कहाँ से वो दूसरा प्लांट कहाँ से लगाएगा पेप्सी वाला? यह सब केवल जनता के सामने बेवकूफ़ बनाने का तरीका है। जनता सबसे समझदार होती है और वह अच्छे से समझती है किसका इंटेंशन है। अगर नीतीश जी उद्योगपतियों को अपने साथ बुलाए होते, उन्हें भोजन पे आमंत्रित किए होते, उनकी दिक्कतें समझे होते तो ज़रूर उद्योग लगता। लेकिन बिहार में एक ऐसा मुख्यमंत्री है जो उद्योगपति से मिलने में भी शर्म महसूस करता है। दूसरे जगह अगर कोई 2000 करोड़ की योजना जाए तो मुख्यमंत्री स्वयं उस व्यक्ति को बुला करके उसको सारी सुविधाएं देता है, जिससे कि उसके राज्य में हजारों रोजगार निकल सकें। हमारे यहाँ मुख्यमंत्री को इससे कोई दिलचस्पी नहीं, उसकी एकमात्र दिलचस्पी है कि मैं कैसे सत्ता में रहूँ, बिहार की जनता का जो भी हश्र हो।
उद्योग नहीं बढ़ रहा है बिहार में।
हमने एक बहुत बड़ा कदम लिया था। आप 2020 के पहले एक उद्योग मंत्री का नाम बता दीजिए तो मैं मानूं। आप बताइए कि कौन था उद्योग मंत्री बिहार में 2020 से पहले, कोई नहीं जानता है। आज भी जो उद्योग मंत्री है उसके हाथ में ही नहीं। जब तक इसमें मुख्यमंत्री का सपोर्ट नहीं होगा, जब तक विभिन्न विभागों के सचिव का नहीं होगा, कुछ नहीं हो सकता। दूसरे जगह पर एक एक व्यक्ति को एक आदमी दिया गया, उसको कहा गया कि भाई क्या चाहिए आप बताइए, मैं सारी सुविधा दूंगा। और इसीलिए उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में इतना ज़्यादा औद्योगिक निवेश हो रहा है, बिहार में शून्य है।
चलिए, शुक्रिया सर, थैंक यू.